नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की वीडियो में मैं बात करूंगा Arnab Goswami के बारे में। कल सुबह Arnab के घर पर मुंबई पुलिस एक रेड डालती है और ये जो रेड है ये मुंबई क्राइम ब्रांच के साथ में मुंबई पुलिस और अलीबाग पुलिस का एक जॉइंट ऑपरेशन था। Arnab को बिना अरेस्ट वारंट के गिरफ्तार किया गया था। दरअसल क्या है कि आईपीसी की धारा 306 के तहत जो है किसी व्यक्ति को गिरफ्तार करने के लिए अरेस्ट वारंट की आवश्यकता नहीं होती है। आईपीसी की जो धारा 306 है वो उसके तहत क्या है कि यदि कोई व्यक्ति आत्महत्या कर लेता है और उस आत्महत्या को उकसाने के लिए जो व्यक्ति जिम्मेदार होता है तो उसके लिए वारंट की आवश्यकता नहीं होती है, उसे बिना वारंट के अरेस्ट किया जा सकता है। क्राइम ब्रांच, मुंबई पुलिस और अलीबाग थाने की 6 से 7 टीमें Arnab के घर पर गई थी उसे अरेस्ट करने के लिए। अब आपको बता दूं कि ये मामला है क्या जिसमें Arnab को बिना वारंट के गिरफ्तार करना पड़ा। दरअसल मई 2018 में अन्वय नाइक नाम के एक शख्स ने जो है अपनी मां के साथ में सुसाइड कर ली थी, जिसमें सुसाइड के लिए 3 लोगों का नाम था। एक नाम जो था वो Arnab Goswami का था और हम यहाँ पर जो बात करेंगे वो Arnab Goswami की बात करेंगे, बाकी दो नामों को छोड़ देते हैं। अन्वय नाइक जो था वो पेशे से एक इंटीरियर डिजाइनर था और उसने रिपब्लिक टीवी का स्टूडियो तैयार किया था जिसमें बैठ के Arnab जो है अपनी पत्रकारिता करते हैं, जिसकी एवज में अन्वय नाइक को, अन्वय नाइक के जो Arnab पर 83 लाख रुपीस जो थी वो पेमेंट ड्यू थी Arnab पर। पेमेंट मांगने पर अन्वय नाइक को धमकियां दी जाती थी, जिससे परेशान होकर अन्वय ने अपनी मदर के साथ में सुसाइड कर ली। ये वास्तव में एक गंभीर मामला था और उसमें पीड़ित ने बाकायदा Arnab का नाम लिया था, Arnab के नाम पे एफआईआर की थी। तो इसका सीधा सा मतलब ये था कि इस केस में कहीं ना कहीं गलती Arnab की थी या Arnab के डिपार्टमेंट की थी। लेकिन ये मामला साल 2018 में ही बंद हो चुका था और जिस समय इस केस को बंद किया गया था उस समय इस केस की जो जांच थी वो अलीबाग पुलिस नहीं कर रही थी बल्कि सीआईडी कर रही थी। तो ये जो केस है आज ये अलीबाग पुलिस का बनता ही नहीं है, क्योंकि ये केस उस टाइम क्लोजिंग के टाइम पे सीआईडी के पास था। लेकिन बावजूद इसके अलीबाग पुलिस के द्वारा मिलकर इस केस में अरेस्टिंग की गई, जो कि पूर्ण रूप से गैरकानूनी है। जो केस बंद हो चुका है उसमें अचानक से गिरफ्तारी से एक बात क्लियर पता चलती है कि कोई भी काम कानूनी तरीके से नहीं किया गया है, कानून के नियमों के अंतर्गत नहीं किया गया है, बल्कि ये जो गिरफ्तारी है ये आपसी रंजिशन हुई है। हम सबको पता है कि Arnab Goswami पिछले कुछ महीने से लगातार बेबी पेंगुइन की पार्टी की ऐसी तैसी कर रहे थे, चाहे वो पालघर में साधुओं की हत्या का मामला हो या sushant का, Disha salian का मुद्दा हो या ड्रग्स का, हर मुद्दे में Arnab ने बेबी पेंगुइन और उसके पिता को निशाना बनाया था। बेबी पेंगुइन की पार्टी भी लगातार Arnab पर हमले करवा रही थी। कभी Arnab पर जो है एफआईआर करवाई जाती थी तो कभी जो है रिपोर्टर्स को अरेस्ट करवाया जाता था। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि Arnab कहीं भी झुकने को तैयार नहीं थे।
Arnab पर बार बार हमला होना ये बताता है कि ये पर्सनल खुन्नस निकाली जा रही थी। लेकिन सवाल ये आता है कि इतना सब होने के बाद भी महाराष्ट्र गवर्नर जो है भगत सिंह कोश्यारी अब तक चुप कैसे हैं? क्यों अब तक मोदी जी इस मामले में एक भी शब्द नहीं बोले? ये बात सही है कि सभी राज जितने भी राज्य सरकार होते हैं, जितने भी राज्य सरकार होती हैं, उन सभी राज्य सरकारों को आपके अपने खुद के अधिकार होते हैं। उन अधिकारों के तहत छोटी छोटी बातों पर केंद्र सरकार किसी भी राज्य सरकार के आपसी मामलों में इंटरफेयर नहीं कर सकती और ना वो करती है। घरेलू मामले तब तक घरेलू होते हैं जब तक वो मामले घर की चार दीवारी में रहे। जब घरेलू मामले घर की चार दीवारी से बाहर पहुँच जाते हैं तो वो मामले घरेलू नहीं रह जाते। ठीक उसी तरह कोई मामला किसी राज्य का तभी तक आपसी मुद्दा होता है, तभी तक आपसी मैटर होता है जब तक नेशनल लेवल पर ना पहुँचे। कोई मामला अगर नेशनल लेवल पर पहुँच जाए और उसमें लोगों का राज्य सरकार के खिलाफ में असंतोष फैल जाए तो ऐसे हालात में स्टेट गवर्नर या केंद्र सरकार का अधिकार है कि वो उस मामले में राज्य सरकार से सीधे सीधे जवाब तलब कर सकती है या उस मामले में दखल दे सकती है। और ऐसा नहीं है कि बीजेपी अपने काम से काम रखने वाली सरकार है या बीजेपी अपने काम से काम रखने वाली पार्टी है, जहां कांग्रेस या अन्य पार्टी की सरकार हो, सिर्फ बेबी पेंगुइन की पार्टी को छोड़कर बीजेपी हमेशा जो है हमलावर रहती है, हमेशा जो है बहाने ढूंढती है राजनीति करने की, छोटी छोटी बातों का मुद्दा बना देती है। लेकिन जहां मामला बेबी पेंगुइन की पार्टी से जुड़ा हो तो वहां छप्पन इंच का सीना भी भीगी बिल्ली की तरह मिमियाता नजर आता है। मेरी बात आज बहुत सारे लोगों को हो सकता है बुरी लगेगी, लेकिन जब बात सच की आए तो बोलना जरूरी है। ऐसे समय में अंधभक्त बनकर बैठना सबसे बड़ी मूर्खता है। मैं भी बीजेपी का समर्थक हूँ, मेरी पूरी फैमिली बीजेपी की समर्थक है, लेकिन बीजेपी जहाँ गलत है वहाँ गलत ना कहे कहें तो वो सबसे बड़ी बेवकूफ़ी होगी। पालघर में साधुओं की हत्या का मामला हो या sushant की हत्या का केस, ड्रग्स केस हो या Arnab को सिस्टमेटिक तरीके से टॉर्चर करना, हर एक मुद्दा ना सिर्फ देश भर में चर्चित रहे हैं, देश भर में जो है फेमस रहे हैं, बल्कि लोगों में भारी असंतोष देखने को मिला है। लेकिन बावजूद इसके मोदी सरकार की तरफ से कोई बयान तक नहीं आया है। खुद मोदी ने आज तक इन सारे मुद्दों पर एक बयान तक नहीं दिया है। sushant केस में sushant के समर्थक ये उम्मीद कर रहे थे कि मोदी जी कुछ बोलेंगे, मोदी जी अब बोलेंगे, लेकिन मोदी जी ने तो मौन धारण किए बैठे रहे। क्या ये नाइंसाफ़ी नहीं थी? दुनिया जानती है कि पिछले दो महीने से पेंगुइन पार्टी और Arnab Goswami की लड़ाई चल रही है, जिसकी वजह से उन पर हजारों एफआईआर की जा चुकी है, उनके रिपोर्टर्स को गिरफ्तार किया जा चुका है और कल खुद Arnab को अरेस्ट कर लिया गया, वो भी इस तरह जैसे वो कोई आतंकवादी हो।
लेकिन बावजूद इसके मोदी जी के मंत्री शिवसेना सरकार का नाम तक नहीं ले पा रहे हैं। कल बीजेपी के लगभग सभी बड़े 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 धुरंधर नेताओं ने Arnab की गिरफ्तारी की आलोचना की, उसकी निंदा की, जैसे जेपी नड्डा, रविशंकर प्रसाद, संबित पात्रा, अमित शाह, शिवराज सिंह चौहान, गिरिराज सिंह, गजेंद्र सिंह शेखावत, स्मृति ईरानी, प्रकाश जावड़ेकर। इन सभी ने खुलकर इस गिरफ्तारी की निंदा तो की, आलोचना तो की, लेकिन एक भी नेता, एक भी मंत्री की इतनी औकात नहीं थी कि पेंगुइन पार्टी का नाम ले सके। ये है खौफ पेंगुइन पार्टी का, जिससे मोदी जी की आवाज़ तक नहीं निकल पा रही है और उनके मंत्रियों के मुंह से बेबी पेंगुइन के जो पार्टी है उनका नाम तक नहीं निकल पा रहा है। फिर क्या उम्मीद की जाए कि हम जैसे जो आम आदमी है, हम जैसे जो छोटे-छोटे न्यूज़ रिपोर्टर हैं, छोटे-छोटे जो यूट्यूबर्स हैं, उनके मुंह से आ, कोई नाम निकलेगा। केंद्र में बैठी सरकार चाहे जिस केस में जवाब तलब कर सकती है वो उसका अधिकार होता है और देश की मोदी सरकार करती भी है, ऐसा नहीं है कि वो करती नहीं है, लेकिन पेंगुइन पार्टी का ही नाम जबान पर नहीं आता है। जैसे नाम लेते ही इनको बम से उड़ा दिया जाएगा। कल बीजेपी ने बीजेपी ने जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस की Arnab की गिरफ्तारी को लेकर, एक बार भी पेंगुइन पार्टी का नाम न लेके बस इटली वाली माँ बेटे को कोसते रहे और राजनीति करते रहे। वो साफ-साफ दिख रहा था कि वो सिर्फ इस मुद्दे पर राजनीति कर रहे हैं, ना कि कोई एक्शन लेने के मूड में है। इटली वाले माँ बेटे को तो कुत्ता भी गाली दे सकता है, उसमें कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कौन सी बहादुरी दिखा दी। क्या महाराष्ट्र में इटली के माँ बेटे की सरकार है? नहीं, उनका सिर्फ समर्थन है। सरकार बीजेपी की पुरानी दोस्त की पार्टी की है, जो बॉलीवुड माफियाओं के साथ में मिलकर Arnab के चैनल को बंद कराने तक पीछे पड़े हुए हैं। और ये हकीकत है कि अगर केंद्र सरकार इस मामले में बीच में नहीं आई, अगर उसने बीच में दखलंदाजी नहीं दी, तो ना सिर्फ Arnab को हो सकता है बहुत लंबे समय तक जेल में रहना पड़े, जेल जेल चले जाएं, बल्कि उनका चैनल भी बंद हो जाए। ये बात अहंकार में डूबी बीजेपी को भले ही अभी समझ में नहीं आ रही है, लेकिन जब चैनल बंद हो जाएगा तो पता चलेगा बीजेपी को कि Arnab का चैनल बीजेपी पार्टी का सबसे बड़ा समर्थक चैनल था। आज अति अभिव्यक्ति की आज़ादी के अधिकार को सत्ता के नशे में कुचला जा रहा है, दफनाया जा रहा है, दबाया जा रहा है, लेकिन ये सत्ता हमेशा नहीं रहती, चंद दिनों की मेहमान होती है। ये बात जो पेंगुइन पार्टी है और बीजेपी है, इन दोनों को समझनी चाहिए। इतनी बड़ी राज्य सरकार आज छोटे-छोटे यूट्यूबर्स को अरेस्ट करके अपना लेवल गिरा रही है और बीजेपी इन मुद्दों में दखल ना देके अपना वोट बैंक हो रही है।
यूट्यूबर्स हमेशा यूट्यूबर रहेंगे, ट्विटर यूज़र हमेशा ट्विटर यूज़र रहेंगे, पत्रकार पत्रकारिता करते रहेंगे, लेकिन ये सत्ता हमेशा इनके हाथ में नहीं रहेगी। आज समय आ गया है जब हम सबको सड़कों पर उतरना होगा, वरना आपको और हमको इंसाफ की लड़ाई छोड़नी होगी। ये दिल्ली के आसपास की, जो दिल्ली के आसपास के हैं वो जंतर मंतर पर Arnab के समर्थन में धरने पर पहुंचे, जो भोपाल के पास के हैं वो भोपाल में समर्थन पर पहुंचे। जहां भी Arnab के नाम का समर्थन हो रहा है वहां उस समर्थन को पूरा पूरा सहयोग दें। और जो दूर के हैं वो ट्विटर पर Arnab के समर्थन में ट्रेंड चलाएं, ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेंड चलाएं ताकि बहरी बीजेपी सरकार के कानों तक ये आवाज़ पहुंचे। ट्विटर पर ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त जो है मुझसे जुड़ें ताकि आम आदमी की ताकत जो है इन्हें दिखाई जा सके, इन्हें अब हमारी एकता जो है वो दिखाई जा सके, उसका एहसास कराया जा सके। ट्विटर का लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप चाहे तो मुझे फॉलो कर सकते हैं। आपको बता दूं कि इस केस में मोदी सरकार कुछ नहीं करेगी, वो सिर्फ निंदा करेगी, आलोचना करेगी और राजनीति करेगी, लेकिन एक्शन कभी नहीं लेगी, क्योंकि सामने जो है एक्चुअल में पेंगुइन पार्टी है और उसके खिलाफ वो एक्शन कभी भी ले ही नहीं सकती है। Arnab के लिए हमें ही आवाज़ उठानी होगी, जैसे sushant केस के लिए हमने खुद ने आवाज़ उठाई थी। और हमारी ताकत का एहसास तब होगा जब हम एक दूसरे से ज़्यादा से ज़्यादा जुड़ेंगे, चाहे वो ट्विटर पर हो या यूट्यूब पर। Arnab को घसीटते हुए ले जाना, बाल पकड़ना, मारना पीटना, उनके बेटे को पीटना, वाइफ के साथ में बदतमीजी करना, बूढ़े माँ बाप को दवाई ना देने का टाइम देना और 50 60 70 लोगों की फौज में ए के फोर्टी सेवन लेके उसे एरे, ऐसे अरेस्ट करना जैसे Arnab Goswami एक पत्रकार नहीं कोई आतंकवादी हो और कोई बम ब्लास्ट करने के लिए आया हुआ हो। इसकी आवाज़ जो है हमें ही उठानी होगी, इसकी आवाज़ ना कोई दूसरा चैनल उठाएगा ना ही कोई सरकार उठाएगी, वरना पेंगुइन पार्टी की तो जाति बढ़ेगी ही, बीजेपी की चुप्पी भी यूं ही बनी रहेगी और वो अपना मौन जो है कभी नहीं तोड़ेगी। पेंगुइन पार्टी का अहंकार और बीजेपी की चु-, जो चुप्पी है वो टूटनी बहुत ज़रूरी है, वरना इस देश में अराजकता अपने चरम पर पहुंच जाएगी। इस पूरे मुद्दे पर आप लोगों का क्या कहना है, या बीजेपी की जो चुप्पी है उसको लेकर आप, अ, उसको किस तरह से देखते हैं? आप अपनी राय भी मुझे ज़रूर देना। इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।